भरोसा करना सीखना जीवन के सबसे कठिन कार्यों में से एक है, जबकि किसी का भरोसा तोड़ना सबसे आसान होता है। और यहां पर एक चीज आपको बहुत डीपली समझना पड़ेगा कि अगर आपके ऊपर कोई भी आंख बंद कर कर विश्वास कर रहा है तो उसके विश्वास को आप कभी मत तोड़िएगा। मान लो अगर आप तोड़ देते हैं, ठीक है, अगर उसके विश्वास को आप तोड़ देते हैं तो वो सबसे ज्यादा आपको अपना मानता था, इसीलिए आपके ऊपर विश्वास करता था, लेकिन आपने उसका विश्वास तोड़ा तो हो सके वो आपकी गलती को माफ भी कर दे, लेकिन दोबारा से पूरे जीवन भर के लिए वो आप पर दोबारा विश्वास नहीं कर पाएगा। कहने का मतलब है आपकी गलती तो माफी की जा सकती है, लेकिन दोबारा से आपके ऊपर विश्वास नहीं किया जा सकता। तो किसी का विश्वास मत तोड़िएगा, खास कर कर अपने मम्मी पापा और अपने परिवार का। चैनल के ऊपर जो भी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। और किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट जो है आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद एप्लीकेशन के ऊपर भी दे सकते हैं, जो है success key98 के नाम से आपको एप्लीकेशन गूगल के प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, तो आप वहां से एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। और इस क्लास का पूरा का पूरा PDF जो है आप लोग success key98 dot in से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। और आज कवर करने वाले हैं 4 फरवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। पहला प्रश्न है आपके सामने, ग्रीन इकोनॉमिक यानी हरित अर्थव्यवस्था के काम के लिए टायलर पुरस्कार किसने जीता है? और ये अवार्ड जीता है आपका पवन सुखदेव, यानी ऑप्शन नंबर आपके बी। आप बोल सकते हो पवन सुखदेव, ऑप्शन नंबर आपका बी, ठीक है। इनको जो है वो टायलर पुरस्कार जीता है इन्होंने किस चीज के लिए? तो ग्रीन इकोनॉमिक के लिए। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस संस्था ने फंगल रोगों यानी फंगल जो होता है ना, फंगल रोगों के इलाज के लिए एक आवश्यक तेल वितरण प्रणाली जो है वो विकसित की है, और ये विकसित करने वाला कौन सा आईआईटी है ये आपको बताना है। और ये विकसित किया गया है आपका आईआईटी हैदराबाद के द्वारा, यानी ऑप्शन नंबर आपका डी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अनुसार, ठीक है, वह कौन सा शब्द है यानी वह कौन सा वर्ड है जो वर्ष 2019 का शब्द घोषित किया गया है? किसके अनुसार, किसके अकॉर्डिंग, किसके द्वारा? तो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के द्वारा।
कौन सा शब्द है जो वर्ष 2019 के लिए शब्द घोषित किया गया है? और वो शब्द है आपका संविधान, ऑप्शन नंबर आपका सी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, जमीला मलिक जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वह पूर्व क्या थी यह आपको बताना है। तो वह एक साउथ की बहुत ही लाजवाब एक्ट्रेस, अभिनेत्री बोल सकते हो, केरला की थी। ऑप्शन नंबर आपका डी। जमीला मलिक जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वह साउथ की बहुत ही लाजवाब एक्ट्रेस रह चुकी है। ऑप्शन नंबर आपका डी। अगला प्रश्न हमारे सामने, भारत के किस भाला फेंकने वाले खिलाड़ी जो 2020 में टोक्यो में ओलंपिक गेम होने वाला है उसके लिए क्वालिफाई कर लिया है, वो कौन से खिलाड़ी हैं? यानी भारत के तरफ से, भारत के तरफ से वो कौन से खिलाड़ी हैं जो भाला फेंकते हैं, ठीक है, वह 2020 के टोक्यो ओलंपिक में अपना क्वालिफाई जो है वो कर लिया है और उनका नाम है आपका नीरज चोपड़ा। ऑप्शन नंबर आपका सी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, आईडीबीआई फेडरल लाइफ इंश्योरेंस, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। आईडीबीआई फेडरल लाइफ इंश्योरेंस ने किसको मुख्य वित्त अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है, यानी चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, किसका? तो आईडीबीआई फेडरल लाइफ इंश्योरेंस का। और उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है आपका एम बालाकृष्णन। ऑप्शन नंबर आपका डी, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, विश्व का, यानी पूरे विश्व का, विश्व का मतलब पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम किस राज्य में बनने जा रहा है, या आपको बताना है। तो आपको मैं पहले बता दूं, अभी अगर वर्तमान की बात करें प्रेजेंट में, तो सबसे बड़ा जो स्टेडियम है विश्व भर में वो कौन सा है? तो वो है आपका एमसीजी। आप सभी को पता है ऑस्ट्रेलिया का ये ग्राउंड सबसे बड़ा है, ठीक है। और इसको पीछे छोड़कर मोटेरा स्टेडियम जो है वो सबसे बड़ा बनने जा रहा है। और ये कहां पड़ता है? तो ये पड़ता है आपका गुजरात में। ऑप्शन नंबर आपका बी। और गुजरात के सीएम कौन है? विजय रूपानी। राज्यपाल आचार्य देवव्रत। और कैपिटल क्या है? तो वो है आपका गांधीनगर।
और अभी वर्तमान का सबसे बड़ा स्टेडियम कौन सा है? एमसीजी, जो आपका ऑस्ट्रेलिया में पड़ता है। तो आपका आज का पहला प्रश्न यही से निकल कर आ रहा है। आप सभी को कमेंट कर कर यह बताना है ऑस्ट्रेलिया का कैपिटल, करेंसी और वहां के प्रधानमंत्री का नाम, मुद्रा, राजधानी और वहां के प्रधानमंत्री का नाम आप सभी को कमेंट कर कर बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है। अगला प्रश्न हमारे सामने आ रहा है, जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए केंद्र सरकार ने सभी राज्यों को कितनी राज जा, कितनी राशि जो है वो जारी की है? जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए केंद्र सरकार ने सभी राज्यों को कितनी राशि जारी की गई है? तो केंद्र सरकार के द्वारा सात बिलियन डॉलर जो है वो राशि जारी किया गया है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, आईआरडीएआई ने किन कंपनियों पर एक एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? और वो कंपनी है आपका टाटा एआईजी और आईसीआईसीआई लोम्बार्ड, ठीक है। और आज का आपको दूसरा प्रश्न ये है, और ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आई थिंक सभी को जानना भी चाहिए। आज का इस क्वेश्चन को मैं समझाऊंगा, लेकिन पहले आपको इस क्वेश्चन का एक बात बताना है। आप सभी का दूसरा क्वेश्चन ये है आज का, आईआरडीएआई का फुल फॉर्म क्या है? ये आप सभी को कमेंट कर कर बताना है। अगर इसका फुल फॉर्म आपको पता है तो क्वेश्चन आप ऑटोमेटिक समझ गए होंगे ये कंपनी क्यों फाइन लगाती है। तो सभी जो है, जो भी मेरे भाई बहन इस वीडियो को देख रहे हैं, इसका फुल फॉर्म आप सभी को कमेंट कर कर बताना है। यह आपका आज का दूसरा प्रश्न है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किसने भारतीय लोगों में समाचार की जागरूकता बोल सकते हो, साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए एक मिलियन के अनुदान की घोषणा की है? और ये अनाउंसमेंट किया गया है आपका गूगल के द्वारा, यानी ऑप्शन नंबर बी। और आप सभी को पता है गूगल के सीईओ कौन है, तो सुंदर पिचाई, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, विजय गोखले के उत्तराधिकारी के रूप में नए विदेश सचिव का पदभार किसने संभाला है? ये आपको बताना है। यानी यहां पर आपको क्या बोल रहा है, विजय गोखले के बाद अगले नए विदेश सचिव का पदभार किसने संभाला है, तो उनका नाम है हर्षवर्धन सिंघाल। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, याद रखिए। इस क्वेश्चन को मैं मार्क कर दे रहा हूं ऐसा इंपॉर्टेंट इस क्वेश्चन को आप सभी याद रखिएगा। सही आंसर क्या है आपका? ऑप्शन नंबर आपका सी, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, यहां पर बोल रहा है आपको विक्रांगे लिमिटेड जो कंपनी है उसके गैर कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। पहले आप ये सुन लो, ये जो कंपनी है ना, यह एक सॉफ्टवेयर टाइप कंपनी है, ठीक है। ये सॉफ्टवेयर वगैरह बनाती है, एग्जाम वगैरह जो है वो कंडक्ट करवाती है ये कंपनी। इसके नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन किसे बना दिया गया है, तो उनका नाम क्या है, रमेश जोशी, ऑप्शन नंबर आपका डी, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है आज का सबसे important question, very important question, ये वाला। आरबीआई द्वारा मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है और उनका नाम क्या है, तो उनका नाम है Janak Raj, option number B. मैंने क्या बोला है, ये क्वेश्चन आज का सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट। आरबीआई द्वारा मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है और उनका नाम क्या है, जनक राज। तो यह थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर चार जन February का, और इसका पूरा PDF आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा, या फिर टेलीग्राम पर भी मिल जाएगा, वहां पर भी लिंक जो है वो शेयर कर दिया गया है। सो मेरे जितने भी भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा, ठीक है। चलिए।